तो इसको देख के आप सभी लोग इस फॉर्म को भर सकते हो, जहाँ पे मैंने आप सभी लोग से आपका टॉन एड्रेस मांगा है। मेरी एक बात को ध्यान देना भाई, आप सभी लोग उसको ध्यान से भरना, एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके, टेराबॉक्स नाम की एप्लीकेशन है उसको इंस्टॉल करके भरना, ठीक है। डायरेक्टली भरोगे तो एलिजिबल नहीं रहोगे। और स्क्रीनशॉट का जो प्रूफ है ना, मतलब प्रूफ है जो स्क्रीनशॉट मैंने आपसे मांगा है, वो आप सभी लोग लेके डालना अपने टेराबॉक्स की प्रोफाइल का, ठीक है। I hope आप लोग को बात समझ में आ गई होगी। If in case अगर आप सभी लोग पाकिस्तान, बांग्लादेश या दूसरी कंट्री से हो तो इंडियन वीपीएन का यूज़ कर लेना एलिजिबिलिटी के लिए। तो देखो क्या है, यहाँ पे चिल फेस करके एक पोस्ट डाली गई है और यहाँ से अगर पढ़ना चालू करोगे तो लिखा है seventy percent plus five percent is equal to chill phase. मतलब सेवेंटी परसेंट तो आप लोग को एयर ड्रॉप देखने को मिलने वाला था इनकी सप्लाई चेन से, बाकी फाइव परसेंट एक्स्ट्रा मिलेगा जो कि बनता है थर्टी फोर पॉइंट फाइव बिलियन। तो लिखा है friends yes we have indeed revise the tokenomics, ठीक है। उसके बाद लिखा है we have allocated an additional thirty four point five billion X token to the community. मतलब आप सभी लोग को एक्स्ट्रा एडिशनल टोकन्स मिल रहे हैं, आप सभी लोग को मेरा कहने का मतलब ये है। और उसके बाद लिखा है we have already locked in the numbers and will distribute seventy percent of the supply based on the results of the first phase and the criteria described in the previous post. तो बेसिकली गाइज आप सभी लोग को मैंने इस ये वाले पोस्ट के ऊपर तो वीडियो बता दी थी कि प्राइमरी क्राइटेरिया और एडिशनल क्राइटेरिया क्या होने वाला है, उसी के बारे में यहाँ पे जिक्र किया गया है कि भाई आपका जो सेवेंटी परसेंट का सप्लाई है ना, वो तो गाइज ये लोग देंगे आप सभी लोग को, जैसे इन्होंने प्रॉमिस किया जो ऊपर वाला पोस्ट है उसके अकॉर्डिंग। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा जाके देख लेना, सब कुछ अच्छे से समझा दिया है। अब यहाँ पे लिखा है वो तो आपको मिल जाएगा सेवेंटी परसेंट का, जैसे आपका रिजल्ट रहेगा जो रहेगा, ठीक है। उसके बाद लिखा है right now we are in the final stages of the ironing out the technical details for the T G E to ensure a smooth experience for all of you. आप सभी लोग को मालूम है आ, कि भाई देखो सर्वर वगैरह क्रैश करने रहते हैं, तो उसीलिए भाई ये लोग मतलब कि ना प्रिपरेशन कर रहे हैं आप सभी लोग के लिए, ताकि यूज़र को ज़्यादा से ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस मिल पाए विड्रॉल के बीच में। और यहाँ पे लिखा है उसके बाद the listing will take place in the second half of October, we will announce the exact date in in the upcoming days. तो बेसिकली मतलब आप सभी लोग को मैं बता दूं कि ये जो लिस्टिंग है ना थर्ड वीक में आप सभी लोग को देखने को मिल सकती है। और इसमें गाइज मेरे को लगता है कि आपका जो ट्वेंटी या ट्वेंटी वन डेट है ना उसमें आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे लिखा है एग्जैक्ट डेट कुछ दिन में बता देंगे और मैं आपको बता दूंगा। And to keep things interesting for you based on numerous requests, we decided to spice up the wait for listing with a nice bonus from our side. That's why today we are launching the chill phase for which we have allocated an additional 5% of the supply. तो चिल फेज में मतलब क्या रहेगा, आप सभी लोग का गेम वापस से खुलने लगेगा और ये लोग अपने सप्लाई का एडिशनल फाइव परसेंट दे रहे हैं आप सभी लोग को। These thirty four point five billion X tokens will be distributed among the players who participate in the chill phase. This phase will be very short and will only last a couple of weeks, मतलब कि आपके अक्टूबर महीने लिस्टिंग के पहले पहले, ठीक है। और जो ये चिल फेज बताया गया आप सभी लोग को, ये काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट रहने वाला है और मतलब मैं आपको बताया जैसा कि लिस्टिंग के आ, कुछ ही टाइम तक चलेगा, ठीक है, लिस्टिंग के पहले पहले, जो कि आपका थर्ड वीक में पड़ेगा, तो इसीलिए यहाँ पे कपल ऑफ वीक्स लिखा है। All the characters will be reset making a true live and dynamic competition. इसका मतलब है कि आपके जो लेवल्स होंगे, करेक्टर्स होंगे, वो सब कुछ लेवल जीरो पे कर दिया जाएगा एंड आप लोग को एक बार समराइज कर दे रहा हूँ कि भाई जो आपके 70% आप लोग को जो डिस्ट्रीब्यूशन मिलने वाला था वो तो मिलेगा, और आपके जितने भी पहले के टोकन्स वगैरह सब कुछ सेफ रहेंगे, ठीक है। ये आप लोग को एक्स्ट्रा बोनस देखने को मिल रहा है, तो ये ऑप्शनल है आप सभी लोग के लिए। और लिखा है the 70% of token allocated from the first phase have been fixed and your participation और non participation in the chill phase will not affect them in any way. तो मतलब जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि आप पार्टिसिपेट करो ना करो कोई फर्क नहीं पड़ता है, अगर आप करते हो तो आपको एक्स्ट्रा बोनस मिलेगा, नहीं करोगे तो नहीं मिलेगा। Whether to participate or not is entirely up to you, we love you either way. तो मैं आपको जैसा कि बताया कि भाई आप सभी लोग यहाँ पे पार्टिसिपेट करो ना करो आपके ऊपर पूरा डिपेंड करता है। और ये लोग गाइज इन लोगों को फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है, मतलब आप लोग को ये वैसा ही देंगे, ट्रीट करेंगे जैसे पहले कर रहे थे। बट यहाँ पे इन्होंने एक और चीज़ मेंशन की है, but on the other hand what is stopping you from going after another slice of the pie with much lower competition and a shorter time frame, ठीक है। तो मतलब ये लोग कह रहे हैं कि भाई अगर आपके पास कोई केक है तो आप सभी लोग उसका एक स्लाइस ले सकते हो, और अगर आपको मिल रहा है, क्योंकि इसमें कंपटीशन थोड़ा लोअर रहेगा और शॉर्टर रहेगा टाइम फ्रेम, मतलब लंबा नहीं रहेगा, तो आप लोग ज़्यादा पॉइंट्स कलेक्ट कर सकते हो। सेंस बना रही है बात इनकी, थिंक अबाउट इट करके लिखा है और उसके बाद यहाँ पे दिया है। तो मतलब गाइस यहाँ पे इन्होंने लास्ट में यही लिखा है कि भाई अगर आपको लेना है तो आप दूसरे से कम्पीट करके ले सकते हो अपना 5% का टोकन जो है, और भाई मतलब बढ़िया रहेगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे इन्होंने दिया है कि अब टोटल एलोकेशन हो चुका है 75% का, क्योंकि पहले 70% का था, अब गाइस 75% का देखने को मिलेगा। So let's see guys price कैसा आता है इनका, और बाकी मैं आपको डेट तो बता ही दिया हूँ, और एग्जैक्ट डेट के भी ऊपर एक वीडियो डाल दूंगा, और coin price जैसे मेरे को कुछ आइडिया लगता है मैं आप लोग को बता दूंगा। तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेट करना, और जो फॉर्म मैंने दिया आप सभी लोग उसको कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर से भर देना।